हेलो गाईज आप देखे रहे मेरा यूट्यूब चैनल वी ट्रैबलर और आज हम अपनी इस वीडियो में बात करेंगे तो फाइफ प्लेसिस इन इंडिया टू सेलिब्रेट नियू येर के बारे में इंडिया की पांच ऐसी बेस्ट जगा जहां पर आप नियू येर सेलिब्रेट कर सकते हैं जैसा कि हम सभी जानते हैं नए साल के मोके पर सभी लोग बहुत उत्सुक होते हैं ये दिन हम सभी के लिए बहुत खास होता है हर इंसान अपनी भागदोर बड़ी जिन्दिकी से दूर जाकर इंजोई करना चाहता है तो चलिए आगे बढ़ते हैं और आपको उन पांच जगों के बारे में बताते हैं इसे देखने के बाद आप भी यहां आकर इंजोई करना चाहेंगे आपको बता दे कि जिन पांच प्लेसिस के बारे में अभी हम बात करने वाले हैं वह सभी प्लेसिस नियुएर सेलिबरेट करने के लिए बैस्ट माने आते हैं तो चलिए दोस्तों अब आगे बढ़ते हैं और उन पांच प्लेसिस के बारे में आपको बताते हैं नमबर फाइफ है मसूरी सरद्यों में घूमने के लिए मसूरी बहुती लोग प्रियस्तान है दूर दूर से लोग यहां घूमने के लिए आते हैं उत्रखंड का हिलिस्टेशन है जो कि मुक्य तोर पर हनीमून कपल्स के घूमने के लिए बैस्ट माने जाता है नए साल के मुक्य पर बहुत सारे लोग यहां घूमने के लिए आते हैं और सुनेरी यादे इखटा करते हैं अगर आप 20 सल जिन्वरी के महिने को यादगर बनाना चाते हैं और प्रकृति का आनन उठाना चाहिए तो आपको यहां ज़रूर आना चाहिए अगर आप मसूरी के बारे में और जानना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में इसकी वीडियो का लिंक आपको मिल जाएगा भारत में बहुत सारे टूरिस्ट प्लेसिस हैं जिसमें से कुल्लू मनाली सर्दियों में घूमने के लिए बहुत ही शांदार और रोमांचिक मने जाता है दूर दूर से बहुत सारे टूरिस्ट यहां घूमने के लिए और नए साल को सैलिबरेट करने के लिए आते हैं यहां का हराबरा वातावरन नदियां, फूलों के साथ बिछी हुई घास के मैदान, कुल्यू की घाटियां, पुराने मंदिर और सन्राइस यहां की खूबसूरती को बढ़ाते हैं अगर आपको मेरे ये वीडियो पसंद आ रहा हो, तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें नमबर थिरी है, सिक्किम सिक्किम अपनी प्राकर्तिक सुंदरता के लिए भहुती प्रसित राज्य है, जो की 5.410 मीटर की उचाईप पर इस्तित है सिक्किम की वादिया और यहां का मोसम लोगों को अपनी और आकरशित करता है यहां से दूर दूर का नजारा भी बेहद आकरशक दिखाई देता है, जहां आकर लोग अपनी सारी चिंताओं को भूल मस्ती में डूब जाते हैं और प्राकर्टिक सोंदेर का खूब आनन उठाते है अगर आप नए साल के मोके पर धेरो नई नई यादे बनाना चाते हैं तो आपको एक बार ज़रूर यहां पर आना चाहिए नंबर टू है गोवा साल के एंते में और नए साल के अशुवात करने के लिए गोवा सबसे प्रसित माना जाता है जहां पर लोग अपनी जीवनसाती, दोस्तों और परिवार के साथ जाकर खूब सूब शूरत यादे बनाते हैं यहाँ पर बहुती खूबसूरत बीचीज हैं जिसके लिए गोव बहुती लोगप्रिये प्लेस हैं जिसके कारण यहाँ टूरिस्ट की जारतर भीडबार रहती है यहाँ नए साल के मुखे पर देर रात तक पार्टियों को बड़े ही दूमदाम से सेलिब्रेट किया जाता है अगर आप पार्टियों के शोकिन है तो यह जगा आपको खूब लुबाएगी नमबर वान है राजिस्थान राजिस्थान नियूर सेलिब्रेट करने होले प्लेसिस की लिस्ट में सबसे उपर आता है जो सबसे पॉपुलर प्लेस है राजिस्थान में कई ऐसे प्लेसिस हैं जो टूरिस्ट को अपनी और आकरशित करते हैं दूर दूर से टूरिस राजिस्तान में गूमने के लिए आते हैं इसमें सबसे जादा New Year Celebration के लिए जैसन में जाना पसंद करते हैं इन दिनों को यादगर बनाने और New Year के जैसन के लिए इसे बड़े ही अनों के डंक से सजाय जाता है अगर आप New Year Celebration के लिए किसी गरम जगा पर जाना चाते हैं तो यह जगे आपके लिए एकदम बैस्ट रहेगी अगर आप New Year Celebrate करने के लिए किसी जगा पर जाना चाते हैं तो आप इन सभी प्लेसिस में से अपना फेवरेट प्लेस चूस कर सकते हैं आई होप आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरी आगे आने वाली सभी वीडियोस की आपको डार नोटिविगेशन मिल सके थैंक यू फॉर वाचिंग